बच्चों, आज की इस वीडियो में हम लोग तनुकरण और तनु अम्ल एवं सांद्र अम्ल के बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहले हम लोग देखते हैं तनुकरण क्या है। तो देखिए बच्चों, तनुकरण क्या है? जब किसी अम्ल या क्षारक में जल डालते हैं तो विलयन में H plus ion या OH माइनस आयन की सांद्रता घट जाती है। इस प्रक्रिया को तनुकरण कहते हैं। बात समझ रहे हैं? जैसे कि मान लीजिए आपके पास क्या है, कोई अम्ल है या फिर क्षारक है। यहाँ पर मान लीजिए क्या है, कोई आपके पास अम्ल है, कोई अम्ल है या फिर क्या है, क्षारक है। बात समझ रहे हैं? और जब हम लोग क्या करेंगे, इसमें पानी डाल देते हैं, यानी जब हम लोग इसमें जल डाल देते हैं तो क्या होगा कि H plus ion या फिर OH माइनस आयन का जो सांद्रता है ना, वह घट जाता है। और इसी प्रक्रिया को हम लोग क्या बोलते हैं, तनुकरण बोलते हैं। H plus ion यानी कि हाइड्रोजन आयन या फिर OH माइनस आयन यानी क्या, हाइड्रोक्साइड आयन की सांद्रता क्या होता है, घट जाता है। तो इस प्रक्रिया को हम लोग क्या बोलेंगे, तनुकरण बोलेंगे। अब देखिए बच्चों, तो चलिए अब हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से है, H plus ion के सांद्रता का विलयन की प्रकृति पर क्या प्रभाव पड़ता है। जैसे बच्चों यहाँ पर क्वेश्चन क्या कहा जा रहा है, आप क्वेश्चन को ध्यान से समझिए। जैसे कि मान लीजिए आपके पास यहाँ पर कोई विलयन है, ठीक है, क्या आपके पास यहाँ पर कोई विलयन है, और यहाँ पर बात हो रहा है H plus ion के सांद्रता का, यानी यहाँ पर डिस्कस करेंगे हम लोग H plus ion के सांद्रता का, ठीक है। अब यहाँ पर बात हो रहा है कि H plus ion के सांद्रता का विलयन की प्रकृति पर क्या प्रभाव पड़ता है, ठीक है। अब जैसे मान के चलिए यहाँ पर जैसे H plus ion की सांद्रता का बात करेंगे, या तो क्या होगा, H plus ion की सांद्रता हमारा क्या होगा, बढ़ेगा, या फिर इसका सांद्रता घटेगा, यही दो केस हो सकता है। जैसे हम लोग अरहेनियस के सिद्धांत से अम्ल का डेफिनेशन क्या पढ़े हैं कि वैसे पदार्थ जो जल में घुलकर H plus ion देते हैं, ठीक है, यानी H plus ion मिलेगा तो उसको हम लोग अम्ल बोलेंगे। तो यहाँ पर भी क्या हो रहा है कि अगर H plus ion की सांद्रता अगर बढ़ेगा ना, जितना H plus ion की सांद्रता बढ़ेगा वह उतना अधिक क्या होगा, अम्लीय होगा, ठीक है। जितना H plus ion की सांद्रता बढ़ेगी वह उतना अम्लीय होगी। तो यहाँ से हमको क्या पता चल रहा है कि H plus ion की सांद्रता बढ़ने से वह क्या होगा, उतना अधिक अम्लीय होगा। अब बोलेंगे क्या घटने से क्या होगा, वह अम्लीय नहीं रहेगा, रहेगा लेकिन उसका प्रकृति जो होगा वह कम अम्लीय हो जाएगा। और एक स्टेज ऐसा भी आ सकता है कि जब वो अम्लीय न रहे, ऐसा भी हो सकता है। बात समझ रहे हैं? तो देखिए यहाँ पर क्या लिखा गया है, कि किसी विलयन की H plus ion की सांद्रता बढ़ाने पर विलयन की प्रकृति अम्लीय हो जाती है। बात समझ रहे हैं कि H plus ion की सांद्रता अगर बढ़ाएंगे तो उस विलयन की प्रकृति क्या होगा, अम्लीय हो जाएगा। ठीक है बच्चों, चलिए अब हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से है कि OH माइनस आयन, अब हम लोग यहाँ पर OH माइनस आयन की बात करेंगे। आयन के सांद्रता का विलयन की प्रकृति पर क्या प्रभाव पड़ता है? जिस प्रकार से H plus ion बढ़ेगा तो वह क्या होगा, अम्लीय होगा। उसी प्रकार से OH माइनस आयन बढ़ेगा तो वह क्या होगा, क्षारीय होगा। लेकिन ये किसी विलयन की OH माइनस आयन की सांद्रता बढ़ाने पर विलयन की प्रकृति क्षारीय हो जाती है। बात समझ रहे हैं, सिंपल है। अब देखिए आगे, अब हमारा अगला क्वेश्चन है तनु अम्ल एवं सांद्र अम्ल क्या है। तो तनु अम्ल देखिए, जिस विलयन में अम्ल की मात्रा कम तथा जल की मात्रा अधिक होती है उसे तनु अम्ल कहते हैं। तनु अम्ल में क्या होगा कि इसमें जल की मात्रा अधिक होगी और अम्ल की मात्रा कम होगी। यहाँ पर लिखा गया है कि जिस विलयन में अम्ल की मात्रा कम होती है तथा जल की मात्रा अधिक होती है उसे तनु अम्ल कहते हैं। यानी इसमें अम्ल की मात्रा कम होगी और जल की मात्रा अधिक होगी। जैसे अभी आपको, अभी क्या आपको बहुत सारे जगह पर एग्जाम्पल में मिलेगा, जैसे तनु सल्फ्यूरिक अम्ल लिखा हुआ रहेगा। तो तनु सल्फ्यूरिक अम्ल मतलब क्या हो गया कि इसमें जल की मात्रा अधिक है और अम्ल की मात्रा कम है, यानी इसमें 90% जल है और 10% अम्ल है। तो लिखा गया है कि तनु सल्फ्यूरिक अम्ल में 90% जल एवं 10% अम्ल है। उसी प्रकार से अगर आप सांद्र अम्ल देखें, जिस प्रकार तनु अम्ल में क्या है, तनु अम्ल में क्या है, अम्ल की मात्रा कम है और जल की मात्रा अधिक है, तो सांद्र अम्ल में, सांद्र अम्ल में इसका उल्टा होता है। यहाँ पर क्या होगा कि अम्ल की मात्रा अधिक होगी और जल की मात्रा कम होगी। तो लिखा गया है कि जिस विलयन में अम्ल की मात्रा अधिक एवं जल की मात्रा कम होती है उसे सांद्र अम्ल कहते हैं। सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल में 98% अम्ल एवं 2% जल है। देखिए सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल में क्या है, अम्ल की मात्रा ज़्यादा है और जल की मात्रा कम है, यानी सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल में 98% अम्ल है जबकि 2% जल है। और यहाँ पर एक नोट लिखा गया है कि अम्लीय विलयन में अम्ल के साथ जल भी रहता है। देखिए एक्चुअल में जब विलयन का बात होगा ना तो उसमें जल रहता ही है। जैसे अम्लीय विलयन में अम्ल के साथ जल है, उसी प्रकार क्षारीय विलयन में क्या है, क्षार, क्षारीय के साथ जल है, यानी जो अम्लीय विलयन में अम्ल के साथ जल है उसी प्रकार क्षारीय विलयन में क्षारक के साथ जल होगा। ठीक है, यानी क्षारक के साथ जल रहता है उसमें। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.